आज की तारीख में आधूनिक से आधूनिक हथियार भले ही हमारे हाथों में आ गए हो लेकिन युद्ध भूमी में जो सबसे ज्यादा साथ देता है वो है हमारा होसला और हमारे प्रशिक्षित हाथ इसलिए ये जो बेलेट फाइटिंग की ट्रेनिंग आप देख रहे हैं भ जारू फीट की उचाई पर शारीडिक प्रशिक्षन पहाड़ों पर चड़ाई के हर तरीके में पारंगत बनना उचाई और बातावरण की चुनोतियों से निपटने की ट्रेनिंग और इसके साथ ही युद्ध की पारंपरी कलाओं में प्रशिक्षन हुँँँँद में पनकालत आए रिक्रोट के ढर को निकालना है कुछ भनार फैटिंग के कुछ घूमियों अगता है जैसे कि बे डर, बे रहम यह होता है यह आसोड के दोरन बहुत काम में आता है क्योंकि जब भी किसी बंकर के उपर आसोड करता है तो उसमें यह देखा जाता है कि अगर हमने गर्णेट फेंगा तो गर्णेट से कुछ दुश्मन केजूल्टी होते हैं लेकिन मरते नहीं तो उस अच्छन का मकसद इन्हें इस उचाई पर अजय बनाना लटाक स्काउट्स की पूरे ट्रेनिंग शिड्यूल का मकसद यही हो इंडिय नामी के जो ट्रेनिंग करिकुलम है वो ऐसा है बनाये गया है और खासकर उसमें और थोड़ा मॉडिफिकिशन करते हैं लदा स्काउट शम्ता है जो आप नेचुरल होने के बावजूद भी उससे भी और उंचा लेकि जा सकते हैं तो ट्रेनिंग करिकुलम को हमने ऐसा स्ट्रक्चर किया हुआ जिसकी वज़े से वो सोच से भी बहुत दूर तक के हम उनकी शम्ता को और एक्स्परिमेंट कर सकते हैं लडाक स्काउट्स की तैनाती प्रमुक तोर पर लडाक की सीमाओं पर की जाती है यानि पाकिस्तान की ओर लाइन очер चीन की ओर लाइन ओफ एक्ट्वल कंचूल है यह तैनाती के लिए बेहज जटिल इलाका है लडाक के पहाड 22,000 फीट की उचाई तक जाते हैं इस इलाके में ऑक्सिजिन की कमी होती हो, यहां बिना पेड पौधों के नंगी चटाने हैं तो ग्लेशियर भी हैं, इन इलाकों में भीशन ठंड पड़ती हैं, लदाक स्काउट्स के सैनिकों को इन भीशन परिस्थितियों के लिए हमेशा तयार रहना होता है और पूरी ट्र काम करना बन कर देता है, इन सारे चीजों को भी मद्दर नज़र रखते हो, इसलिए हम रात को एकदम गहरे, जब तापमान एकदम ही नीचे पहुच गया हो, उस टेम पर हम जान बूच कर इनकी फारिंग कराते हैं, और इन सब चीजों के भी तालीम देते हैं, ताकि आगे इस ट्रेनिंग में सुकून के पल भी होते हैं, हलांकि वो भी कुछ सीखने की खाथिर ही, यह जो बॉक्सिंग नाच आप यहाँ पर देख रहे हैं, जज भी है, यहाँ पर रेफरी भी है, टाइम कीपर भी है, दर्शक भी है, सब हैं, लेकिन यह एक प्रोफेशनल नहीं है, यहाँ जो मुकाबला चल रहा है, यह नोविस बॉक्सिंग कहलाता है, यानि कि नौसिखियों की मुक्यबाजी, अब यह क्यों हो रहा है, वो इसलिए हो रहा है कि कोई भी जब सेना में भरती होता है, तो उसके मन से डर को निकालना होता है, यहाँ डर को निकालन मारने का भी और मार खाने का भी इसलिए यहाँ पर इस बॉक्सिंग नाच का आयोजन किया जा रहा है खेल सेन्य प्रशिक्षण का बहुत महत्वकूर हिस्सा है अलग-अलग रेजिमेंट के रिक्रूट्स की ने सर्गिक ताकत को निखारने के लिए कुछ नए स्किल सिखाने के लिए और टीम स्पिरिट जगाने के लिए थोड़ी से भी ट्रेनिंग मिली थी अभी कि कैसे करना है बॉक्सिंग थोड़ी हमें पहले दो-तीन दित पहले हमें दास दित पहले हमें फिक्चीज कर रहा था तिरे हमें अभी यहाँ पर हमें खेलने के मौका मिला अभी बहुत अच्छा लग रहा है तो यह कहते हैं कि किसी को मारने में डर नहीं लगना चाहिए या मार खाने में डर नहीं लगना चाहिए तो वो डर निकलता है यहाँ पे मुख्यबाजी के इस खेल में भूसे बरसाने वाले दोनों योधाओं के लिए ये खेल बिल्कुल नया है और इसका मकसद भी यही है मन से हर तरह के संकोच, वहन और डर को निकाल दो जीत और हार का यहां कोई मतलब नहीं यहां दोनों ही खिलाडियों को बस इस खेल से मतलब नहीं इसी तरह बास्केट गॉल जैसा खेल जो इनकी शारीरिक संवरचना को चुनोती देता है एक नई प्रतिभा सीखने का मौका देता है और एक टीम की तरह खेलने का अवसर और एहसास भी